प्रश्व कि आप वह ख़ी सब्सक्राइब ऑगे गुड़ीवनिंग तो हम लोग लास्ट क्लास में कर रहे थे स्टेट लाइन चप्टर जो है क्लास 11th NCID हम लोग फॉलो कर रहे हैं तो कुछ हमने किया था जैसे पॉइंट फॉइंट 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 कि गिवन है कोई लाइन जो एक पॉइंट से पास कर रही है for example x1 y1 यह इस पॉइंट से पास कर रही है और इसका स्लोप जो है m है तो इसका स्लोप जो है वो m है तो मुझे क्या करना है इस लाइन की एक्वेशन बतानी है है तो लाइन की एक्वेशन होगी y-y1 is equal to m x-x1 इसका हमने प्रूफ भी कर आया थे पिछले क्लास में आप बढाना लेक्चर देखिए पिछले क्लास का तो उसमें आपको बिल जागा दूसरा हमने देखा था 2.4 2.4 इसमें क्या था कि एक तरड युड़ मृह lonat is passing through 2.6 क्या किया है x-1, y-1 and x-2, y-2 वाइ और लिफर इन दो क्याल पांसकर रही है तो इक्वेशन अफ लाइन क्या होगी सो जो एक्वेशन आप लाइन होगी y-1 is equal to y2 minus y1 upon x2 minus x1 x minus x1 so यह हमारा है यह equation of line है two point form में तीसरा जो है मारे पास वो था intercept form so intercept form में क्या है कि आपको किसी line का x intercept and y intercept दे रखा है suppose यह जो है वो x intercept है and जो b है वो y intercept है ठीक है so x a intercept है और जो b है वो y intercept है ठीक है b जो है वो y intercept है so इस case में equation of line क्या होगी है na question equation of line क्या होगी equation of line जो होगी वो आपका x upon a plus y upon b is equal to 1 so this is equation of line जो आपको दो ने इंटरसेप्ट गिवन हो और क्या हमें देखा था हूँ so last class में हमने और देखा था हूँ कि slope intercept form तो इसके दो पार्ट है कि माले जो ए मेरा है अगर a है x intercept and m जो है slope है ठीक है so x a is x intercept and m is slope तो equation of line क्या होगी y is equal to m into x minus a और दूसरा पार्ट यह है कि माले जो जो c ले लेता हूँ y intercept and m is slope ठीक तो जो small c है वो y intercept है और जो m है वो slope है तो equation of line क्या होगी तो equation of line होगी y is equal to m x plus c so y is equal to m x plus c ठीक है तो यह equation of line होगी यह आप उसे जानते है इसमें होता क्या है कि इस form में कि यह जो length है यह c है this length is equal to c and slope इसका m है slope जो होगा जोशे ठीटा है slope is equal to tan c आपको slope दे रखा होगा m दे रखा होगा यहाँ पे क्या मतलब है so यहाँ पे मतलब इक लाइक किस तरह से है यह distance a है और slope इसका m है यह मतलब tan theta इस वाले में क्या मतलब है इस वाले मतलब है this distance is a this distance is b so एक line है x intercept a y intercept b तो यह आगे इसमें क्या मतलब है तो इसका मतलब एक कोई लाइन है जिसके to point पता है आपको ऊचीकोश्ण ही और इसवाले में यह है कि एक line है जिस पर एक point पता और slope पता है न को slope out I find a ॏ a ॏ a slope पता आपको मतले अधिसी युइज नाओ इकwerkाषा था और और चलिए तो अखे बढ़ते हैं सो ये छीज हमने लास्ट क्लास में किया था है ना सो एक मिनुट सो देखते हैं इसमें पहले क्या है फिर आगे भरते हैं सो एक है उर्ण वर्टिकल लाइन चलिए यह डिसकस कर लेता हैं सो जैसे आप देखेंगे वोरिजॉंटल वर्टिकल लाइन सो वाले यह एक्सेस है और यह एक्सेस तो यह वाला आपका विशली एक होरिजंटल लाइन आपने ड्रॉप कर लिया तो इसकी एक्विशन क्या होगी तो यह जो डिस्टेंस है माल लिए अ है सपोज या माल लोग भी है जैसे मैं ले रहा हूं अब भी है तो इसकी क्विशन होगी वाई इसकॉल टू-2 तो कोई भी horizontal line है यह जो भी distance है यह negative side होगी तो जो भी मानले ज़े यह minus 2 है y axis पे so this line equation of this line is so y is equal to minus 2 so simply horizontal line का form होता है y is equal to कोई constant मानले ज़े इस तरह से so y is equal to some constant so यह है horizontal line जो होगा vertical line दूसरा form जो है vertical line so vertical line होगी actually वो इस तरीके से है कि आपके पास यह x axis और यह y axis यहां कोई point है मानले ज़े कोई a जैसे में बोल दिया so this line की equation होगी x is equal to a ठीक है तो इस line की equation है x is equal to a so कोई भी vertical line है x is equal to some constant so equation of a vertical line is x is equal to some constant equation of horizontal line is y is equal to some constant और अभी चली कही है electricity city तो wait करते हैं कि